क्या आपको अक्सर हेडेक या सर दर्द की परेशानी रहती है? बार बार आपको Doctor के पास सलाह लेने को जाना पड़ता है? कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके ये Headaches Migraine के एपिसोड्स हों? आइए इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं कि Migraine आखिर होता क्या है, Migraine के सिम्टम्स कैसे होते हैं जिससे हम पहचान सकते हैं कि आपको Migraine है या नहीं। साथ ही साथ अगर आपको Migraine है तो कौन से प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर से Triggers आपको 100% अवॉइड करने चाहिए ताकि आप Migraine से अपना बचाव कर पाएं। आइए वीडियो को ध्यान से देखते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका आपके YouTube चैनल में जिसका नाम है My Expert Doctor. मैं आपके साथ हूँ Dr. Shalini Singh Salunke, आपकी Consultant Physician. दोस्तों, Migraine हम जितना समझते हैं उससे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है, कॉमन प्रॉब्लम है। अगर एनएचएस की रिपोर्ट के हिसाब से देखा जाए तो हर पाँच में से एक महिला और हर पंद्रह में से एक पुरुष को Migraine की प्रॉब्लम होती है। मतलब महिलाओं को पुरुषों की अपेक्षा ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है Migraine की। ये भी देखा गया है कि Migraine एक हेरिडिटरी या जेनेटिक एसोसिएशन का पैटर्न भी फॉलो करता है। मतलब यदि आपकी फर्स्ट डिग्री फैमिली मेंबर में से किसी को भी Migraine की प्रॉब्लम है, मतलब माता पिता भाई बहन, तो आपको Migraine होने के चांसेस 50 से 70% तक हो सकते हैं। तो इसका मतलब अगर आपको बार बार Headaches की प्रॉब्लम हो रही है तो आपको एक बार ये ज़रूर सोचना चाहिए कि कहीं ये Headaches Migraine तो नहीं है। तो इस वीडियो में हम Migraine के बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं, क्योंकि ये बहुत हद तक प्रिवेंटेबल कंडीशन है, इसीलिए हमें जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है कि Migraine क्या होता है, कैसे होता है, और अगर आपको Migraine होने की टेंडेंसी है तो आपको कौन-कौन सी चीज़ 100% अवॉइड करनी चाहिए ताकि आपको Migraine की प्रॉब्लम कभी ना हो। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। ध्यान से वीडियो को अंत तक देखिएगा। अंत में मैं आपको ये बताऊंगी कि हेडेक या सरदर्द में ऐसे कौन से रेड फ्लैग साइन होते हैं जो आपको मालूम होने चाहिए, और अगर आपको अपने हेडेक में ये रेड फ्लैग साइन दिख रहे हैं तो आपको तुरंत ही Doctor के पास जाना चाहिए, इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए पहले ये समझते हैं कि Migraine एक्चुअली होता क्या है। अगर आपको बार बार Headaches हो रहे हैं जो कि बहुत सीवियर है, थ्रॉबिंग टाइप का है, भन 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 सर में ऐसा सेंसेशन आ रहा है, पल्सेटिंग सेंसेशन है, आपको सर के एक तरफ में ही हेडेक है, बहुत कम केसेस में दोनों तरफ में भी होता है, साथ में आपको नौशिया वॉमिटिंग लग रही है, आपको लाइट या साउंड से एकदम ऐसी बेचैनी और सर दर्द और बढ़ता जा रहा है, हेडेक का एपिसोड आपको चार घंटे से बहत्तर घंटे तक रह रहा है, बहुत मॉडरेट टू सीवियर इंटेंसिटी में आपको हेडेक हो रहा है, साथ ही साथ आपकी डेली एक्टिविटीज़ अफेक्ट हो रही हैं इस हेडेक से, तो हम बोलेंगे कि ये Migraine के सिम्टम्स हो सकते हैं। ना Migraine दो तरह के होते हैं, एक में ऑरा होता है, एक में ऑरा नहीं होता है। तो ऑरा क्या होता है? ये एक तरह का वार्निंग साइन होता है जो कि आपको Migraine के अटैक के पहले या उसके दौरान देखने को मिलेगा।
इसमें यूजुअली आपको विजुअल सेंसेशंस आते हैं, जैसे कि फ्लैश लाइट दिखेगी, ब्लाइंड स्पॉट, ऐसे लाइट चमकती हुई दिखेगी आपको। कुछ लोगों को साउंड और टच के सेंसेशन भी आ सकते हैं। ये यूजुअली आपको धीरे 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 बनता है, बढ़ता है और कुछ मिनटों से 60 मिनट तक के लिए ऑरा आपको रह सकता है। जैसा कि मैंने बताया, ऑरा सिर्फ कुछ ही केसेस में देखने को मिलता है माइग्रेन एपिसोड्स में। यूजुअली माइग्रेन जो है वो स्टेजेस में आता है। पहला स्टेज होता है इसका प्रोड्रोम स्टेज, जो मेन माइग्रेन अटैक के एक दो दिन पहले आपको देखने को मिलेगा। इसमें क्या हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, मूड स्विंग्स हो सकते हैं, कुछ कुछ पर्टिकुलर फूड आपको बिल्कुल खाने की इच्छा नहीं होगी, नेक में आपको स्टिफनेस या अकड़न लग सकती है, बार बार यूरिन जाने की इच्छा होगी, बार बार आप जमाई लेंगे, यौन करेंगे। उसके बाद सेकेंड स्टेज आती है ऑरा की, जो मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया है ऑरा होता क्या है। ये कुछ सिर्फ कुछ केसेस में देखने को मिलता है। ये आपको कुछ मिनटों से कुछ घंटे तक देखने को मिलेगा। इसमें आप क्या एक्सपीरियंस करोगे ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। थर्ड स्टेज होता है अपना माइग्रेन का मेन स्टेज। इसमें आपको सीरियस हेडेक होगा और वो सारे कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स आपको मिलेंगे, सिम्टम्स मिलेंगे जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किए हैं, जो यूजुअली चार घंटे से बहत्तर घंटे तक रहेंगे। उसके बाद लास्ट स्टेज आती है अटैक के बाद की स्टेज, जिसको हम पोस्ट ड्रोम स्टेज बोलते हैं, जिसमें माइग्रेन जो है वो सबसाइड हो चुका है, अभी आपको हेडेक नहीं है बट आपको एग्जॉस्टिव फील होता है, थका थका फील करोगे, कंफ्यूज फील करोगे। और कुछ केसेस में ये प्रोड्रोम स्टेज जो है सीवियर केसेस में एक हफ्ते तक भी रह सकता है। तो हमने ये समझ लिया कि माइग्रेन क्या होता है, उसके लक्षण क्या होते हैं, कौन-कौन सी स्टेजेस में वो हमको दिखता है। अब हम ये समझते हैं कि माइग्रेन के Triggers क्या होते हैं, किन कारणों से माइग्रेन के एपिसोड्स प्रेसिपिटेट होते हैं। तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है, अगर आप में माइग्रेन की टेंडेंसी है तो आपको ये Triggers के बारे में पूरी जानकारी होना ज़रूरी है ताकि आप इसको हर कीमत पर अवॉइड कर सको। ये लिस्ट बहुत एग्जॉस्टिव होने वाली है, बहुत लंबी लिस्ट होने वाली है, बट ये जानना ज़रूरी है क्योंकि माइग्रेन झेलने से तो अच्छा है कि इस लिस्ट को याद रखो और इन Triggers को अवॉइड करने की कोशिश करो। तो चलो, पहली लिस्ट में आता है डाइटरी, खाने पीने की गलतियां। इसमें अगर आप देरी से खाना खा रहे हो, बहुत टाइम तक भूखे रह रहे हो, आपकी मील्स का कोई टाइम नहीं है, आपको डिहाइड्रेशन हो रखा है, आपने अल्कोहल कंज्यूम कर लिया है, एजेड चीज़ या प्रोसेस्ड मीट जिसमें कि टायरामीन होता है, ये सब चीज़ें खाने से, एक्सेस कैफीन अगर आप ले रहे हो जैसे टी और कॉफ़ी, चॉकलेट्स और सिट्रस फ्रूट बहुत ज़्यादा ले रहे हो, तो ये सारी चीज़ें डाइटरी Triggers में आती हैं और माइग्रेन करवाती हैं। दूसरा होता है फिजिकल ट्रिगर। इसमें आता है अगर आप बहुत ज़्यादा थक गए हो, आपकी नींद की क्वालिटी अच्छी नहीं है, आप शिफ्ट में काम करते हो, आपकी स्लीप वेक साइकिल इर्रेगुलर है, आपका पोस्चर सही नहीं है, गर्दन में और शोल्डर में हमेशा टेंशन रहता है, झुक के बैठते हो हमेशा, जेट लैग है, या तो फिर बहुत सिवियर एक्सरसाइज किया है आपने और आपको आप हैबिचुअल नहीं हो इतनी एक्सरसाइज करने के। अब तीसरा देखते हैं emotional triggers, stress, anxiety, tension, shock, depression, excitement, ये सारी चीज़ें माइग्रेन करवा सकती हैं। उसके बाद आता है हार्मोनल। कुछ महिलाओं को पीरियड्स के दो दिन पहले, पीरियड्स के तीन दिन बाद तक माइग्रेन अटैक्स आने देखे जा सकते हैं, क्योंकि इसमें हार्मोन चेंज होता है इस समय पर, जो कि माइग्रेन के अटैक को प्रेसिपिटेट करता है। इसके बाद इन्वायरमेंटल Triggers, जैसे कि आप एक बहुत तेज़ रोशनी में अचानक चले गए, आपकी आंखों के सामने स्क्रीन फ्लिकर कर रही है, जल बुझ जल बुझ रही है, जैसे कि टीवी की स्क्रीन, कंप्यूटर की स्क्रीन हो गई, आप किसी स्मोकिंग वाले एरिया में चले गए हो, बहुत तेज़ आवाज़ें आ रही हैं, लाउड नॉइजेस, बहुत तेज़ कोई तो स्मेल आ रही है, वेदर में चेंज हो रहा है, ये सारी चीज़ें ट्रिगर कर सकती हैं माइग्रेन को। अब लास्ट है मेडिकेशंस। कुछ दवाइयाँ जैसे कि स्लीपिंग पिल्स हो गया, contraceptive pills, hormone replacement therapy, और सरप्राइजिंगली अगर आप बहुत ज़्यादा पेन किलर ले रहे हो तो ये भी माइग्रेन अटैक्स को प्रेसिपिटेट कर सकते हैं। तो मैं जानती हूँ लिस्ट बहुत बड़ी है, बट कोशिश कीजिए कि आप मैक्सिमम चीज़ों को याद रखें और इनको अवॉइड करने की कोशिश करें, तभी आप माइग्रेन को बचा सकते हो, प्रेडिक्ट कर सकते हो, प्रिवेंट कर सकते हो। चलिए लास्ट में मैं आपको बताती हूँ कि वो कौन से रेड फ्लैग साइंस या डेंजर साइंस होते हैं हेडेक के जो आपको मालूम होने चाहिए और अगर आपको दिखें तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। पहला, अगर आपको अचानक से सिवियर हेडेक शुरू हुआ है, थंडर क्लैप जैसा, और ऐसा हेडेक आपने कभी अपनी ज़िंदगी में एक्सपीरियंस नहीं किया हो। दूसरा, हेडेक के साथ साथ आपको फीवर है, गर्दन में अकड़न है, कंफ्यूजन है, झटके आ रहे हैं, दो दो दिख रहा है, डबल विजन बोलते हैं उसको, कहीं हाथ पैर में नमनेस है, सुन्न पड़ गया है, कमजोरी आ रही है बॉडी में, क्योंकि ये स्ट्रोक के साइन हो सकते हैं। तीसरा, अगर आपको हेड इंजुरी में सर पे चोट लगने के बाद हेडेक हो रहा है। चौथा, अगर आपको क्रॉनिक हेडेक है और वो बुरा होता जा रहा है दिन प्रतिदिन, आप सडन मूवमेंट से या खांसी से या एक्सर्शन से, स्ट्रेन करने से भी वो हेडेक बढ़ रहा है। और पांचवा, अगर आपको 50 साल की उम्र के बाद पहली बार सिवियर हेडेक शुरू हुआ है। तो ध्यान रखिए, माइग्रेन के Triggers को पहचानना, उसे अवॉइड करना, माइग्रेन के सिम्टम्स और वार्निंग साइंस को पहचानना और जल्द से जल्द प्रिवेंटिव मेजर्स लेना या माइग्रेन के इनिशियल फेज में ही उसको रोक देने, इन सभी चीज़ों से ही हम माइग्रेन से अपने आप को बचा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते।